सो हे गाइस, मेरा नाम है अली और आप देख रहे हैं I love my india tech channel. So guys, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने अप्लाई किया हुआ है driving licence और आपका जो भी लर्निंग वगैरह था वो सारा प्रोसेस जो है वो प्रोसेस पूरा हो चुका है और आपको एक मैसेज भी आ चुका है वाहन ऐप के थ्रू कि आपका जो driving licence है वो सक्सेसफुली भेज दिया गया है स्पीड पोस्ट के थ्रू। तो उसे आप कैसे ट्रैक कर सकते हो, आज की वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप वीडियो को पूरा स्टार्ट से लेकर एंड तक देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप कोई सा भी स्किप या फिर फॉरवर्ड करेंगे फिर आपको समझ में नहीं आएगा और आप कमेंट्स बॉक्स में कहेंगे कि सर ये ट्रैक नहीं हो पा रहा है या फिर मेरा कंसाइनमेंट नंबर जो है वो गलत बता रहा है। तो इन सब क्वेश्चन से बचने के लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखिए। तो जो भी आपको मैसेज आया हुआ होगा वो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं वाहन ऐप के थ्रू आया हुआ होगा ऑफिशियल इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से। तो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है एक नंबर ED53, उसके बाद आपका जो भी नंबर लिखा हुआ है लास्ट में IN तक, वो नंबर आपने, ये स्पीड पोस्ट नंबर है, इसे आपने कहीं पे लिख लेना है या फिर आपने इसे अच्छे से याद कर लेना या फिर कॉपी कर लेना है। सक्सेसफुली आपने लिखने, कॉपी करने या फिर सारा चीज़ करने के बाद आपने इसे अच्छे से याद करने के बाद आपने क्या करना है, अपना कोई सा भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना। जैसे कि ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया। गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे आपने एक वेबसाइट सर्च करना है, स्पीड पोस्ट ट्रैकिंग। आपने सिंपली यही लिख के सर्च कर लेना है। जैसे ही आप स्पीड पोस्ट ट्रैकिंग लिख के सर्च करेंगे तो आपकी स्क्रीन के सामने कुछ इस तरीके से स्पीड पोस्ट इंडिया का जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपकी स्क्रीन के सामने ओपन होके आ जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, ट्रैक असाइनमेंट पे इंडिया पोस्ट पे क्लिक कर देना है। आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपने कुछ सेकंड्स का और करना होगा वेट। उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी कंसाइनमेंट नंबर मैंने आपको स्पीड पोस्ट नंबर बताया हुआ था वो नंबर आपने यहाँ पे टाइप कर देना या फिर कॉपी किया है तो पेस्ट कर देना या फिर याद है तो भी आपने टाइप कर देना। जैसे कि ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं वो नंबर सिंपली टाइप कर दे रहा हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पे वो नंबर टाइप किया तो आप देख सकते हैं वो सक्सेसफुली यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। इसके साथ ही आपको यहाँ पे और भी नंबर देखने को मिल सकते हैं, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा जब मैथ वाला इक्वेशन आएगा तो ही आप यहाँ पे आप सेलेक्ट कीजिएगा। जैसे कि 3 1 3 1 + 1 = कितना होता है, इसी तरीके से आपका प्लस या फिर माइनस में आएगा तभी आप, नहीं तो यहाँ से आपको बगल में रेफरेंस का एक पेज देखने को मिल रहा है कुछ इस तरीके से। अगर इंटर the second number तो आप इस तरीके से अगर नंबर आपका यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा तो आपने फिर से रेफरेंस कर देना है। फिर से अगर आपको इस तरीके से देखने को मिल रहा है फिर भी आपने रेफरेंस कर देना है। आपको यहाँ पे इस तरीके से नंबर देखने को मिल रहा है तो आपने सिंपली रेफरेंस रेफरेंस कर देना है जब तक आपको मैथ का नंबर डिजिट ना आए। जैसे कि आप यहाँ पे आप देख सकते हैं 8 - 0 = कितना होता है, तो आपने तब ये नंबर आ जाने के बाद ही यहाँ पे वही नंबर आपने टाइप करना है। जैसे कि ये देखिए 8 माइनस 0 इक्वल टू कितना होता है, तो सिंपली आपका जो भी नंबर वहां पे शो हो रहा होगा, जो भी डिजिट, तो वो आपने वो करना। जैसे कि 8 - 0 इक्वल टू 8 ही आएगा, तो सिंपली मैंने 8 लिख के सर्च पे क्लिक कर दिया। अब जैसे 8 लिख के सर्च करेंगे या फिर जो भी आपका नंबर वहां पे कैलकुलेट करके आ रहा होगा वो नंबर लिख सर्च करने के बाद आपने क्या करना होगा, कुछ Seconds का वेट करना होगा, क्योंकि ये आपका जो भी कंसाइनमेंट नंबर आपने ट्रैक किया या फिर स्पीड पोस्ट नंबर यहाँ पे आपने टाइप किया हुआ है, ये नंबर ये ट्रैक कर रहा है कि ये नंबर सही है या नहीं है। जैसे अगर नंबर एक्यूरेट होगा, बिल्कुल सही आपने टाइप किया होगा, तो आपको ये पेज ओपन होके आ जाएगा कि ये आपका ट्रैक नंबर है, आपका ट्रैक हुआ है या नहीं है, अभी क्या स्टेटस है, वो सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे मेरे जो कंसाइनमेंट नंबर है वो आपका वहाँ से चल चुका है। यहाँ पे मैं आपको पूरी हिस्ट्री दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे मैंने कब क्या किया हुआ था। जैसे कि ये देख सकते हैं 18 तारीख को हमने आपका यहाँ पे अप्लाई किया हुआ था, 19 तारीख को यह हमारे जो एड्रेस था उस पर डिलीवर्ड किया गया। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं 20 तारीख को item on hold door lock, मतलब जो डिलीवरी करने वाला जो डिलीवरी बॉय था वो आया तो घर लॉक था, तो इसकी वजह से लॉक वो डिलीवर ना कर पाया। उसके बाद 21 तारीख को आइटम रिटर्न अनसफिशिएंट एड्रेस, मतलब आया जो भी आपका डिलीवरी था, जो भी आपका डॉक्यूमेंट ये driving licence जो भी था आपका, आप घर पे नहीं थे या फिर आपका किसी भी जानने वाले ने नहीं कहा कि हाँ आप यहीं पे रहते हो, तो इसकी वजह से जो भी आपका आइटम था वो फिर वापस चला गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो भी एड्रेस था वहां पे चला गया। फिर आपको लास्ट में आपका स्टेटस जहां पे आपका करंट टाइम में अवेलेबल होगा वो आपको स्टेटस यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं event detail for ED number, उसके बाद confirm status item delivered confirm, आपका जहां से चला था वहीं पे फिर से पहुंच गया। रीजन क्या था कि वो जो भी बंदा जो एड्रेस ढूंढ रहा था या तो वो एड्रेस नहीं पाया या फिर आपका उस एड्रेस पे पहुंचा वो डोर लॉक था या फिर वहां पे कोई नहीं था जो रिसीव कर सके। तो कुछ इस तरीके से जब भी आप में ऐसे कोई भी चीज़ अप्लाई कर रहे हो लाइक डिलीवरी लाइसेंस वगैरह, तो आप घर के किसी भी मेंबर्स को आप ऑलरेडी इन्फॉर्म करके रखें कि कोई भी डेटा, कोई भी आएगा पोस्टमैन वगैरह, तो उनसे डेटा को आपने रिसीव कर लेना है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सिचुएशन में क्या हुआ है कि कोई ना होने के कारण वो आपका जो वापस जा चुका है। तो अब आपको अगर मुझे इसे रिसीव करना है तो मुझे यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी मेरा जो डिलीवरी आइटम कंफर्मेशन जहाँ पे भी दिखा रहा है मैं वहाँ पे जाऊँगा और अपना ये जो भी आपका कंसाइनमेंट नंबर है वो बताऊंगा, तो वहां से मुझे रिसीव हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप बहुत ही आसानी वे में आप किसी भी आप driving licence को ट्रैक कर सकते हो कि आपका करंट स्टेटस, आपका driving licence कहां पे है। सो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, क्योंकि आज के वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि आप driving licence कैसे ट्रैक कर सकते हो अगर आपने अप्लाई किया हुआ है। सो फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो प्लीज आप कमेंट्स कीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों अपने दोस्त अली को इजाजत दीजिए, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।